खबरें फटाफट में नजर डालेंगे अब तक की बड़ी खबरों पर।
Fatafat news bulletin is brought to you by Genesis coaching institute, Nagrota Bagwan.
Sainj घाटी पर टूटा कुदरत का कहर, भारी बारिश के चलते ग्राम पंचायत रैला दो के वाशी गांव में भूस्खलन, स्कूल भवन तहस नहस, साथ लगती जमीन भी आई भूस्खलन की चपेट में। मनाली के लेफ्ट बैंक मार्ग पर जगत सुख के नेहुलू नाला और करजा नाले में दो जगह बादल फटे, कृषि बागबानी को भारी नुकसान, लाखों रुपए की फसलें तबाह। लेफ्ट बैंक मार्ग की सड़क पर भी आया मलबा, सब्जी मंडी आ रहे वाहन भी जाम में फंसे। जिला कुल्लू के मणिकरण गुरुद्वारा के पीछे से आया भारी मलबा और पानी, आधी रात को मणिकरण में अफरा तफरी का माहौल, दुकानदारों ने भागकर बचाई जान। मणिकरण में हुई बाढ़ भूस्खलन से दस दुकानों को भारी नुकसान, दुकानों में पानी व मलबा भरा। मणिकरण गुरुद्वारा व शिव मंदिर के गेट तक पहुंचा कीचड़ और पानी। जिला कुल्लू की मणिकरण घाटी के शाट नाला में आधी रात को भारी बारिश के चलते शाट नाले में आई बाढ़, पुल के साथ लगती दो दुकानें बही, लोगों को भारी नुकसान। कुल्लू में जरी के समीप रात को भारी बारिश के कारण धंसी सड़क, मलाना चौकी और डूंखरा के साथ कसोल के लिए यातायात ठप। डूंखरा के सांझा चूल्हा के समीप कड़ी मशक्कत के बाद सड़क बहाल, सिर्फ फोर बाई फोर वाहनों को जाने की अनुमति। बरसात की तबाही से कुल्लू में हुए नुकसान को जांचने के लिए केंद्रीय आपदा प्रबंधन की टीम पहुंची। टीम ने भुंतर बाजार से लेकर सैंज बंजार तक देखे तबाही के निशान। टीम ने बारिश के कारण हुए नुकसान की रिपोर्ट भी बनाई। नगर परिषद सुंदरनगर के सलाह वार्ड में जवाहर पार्क के निकट सेवानिवृत्त पुलिस अधिकारी के घर में चोरी, करीब सात लाख के गहनों संग साठ हजार की नकदी पर हाथ साफ कर गए शातिर। कांगड़ा के डूंगा बाजार स्थित एक मनियारे की दुकान में चोरी करता चोर रंगे हाथों पकड़ा। स्थानीय युवक शटर के ताले तोड़कर दुकान के भीतर घुसा और कीमती सामान को बैग में पैक करने के बाद कुछ सामान को अंदर ही चलाया। दुकान से धुआं देख दुकान मालिक एवं पुलिस मौके पर पहुंची तथा चोर को पकड़ा। मंडी कटौला सड़क मार्ग आई I T north campus के पास सड़क मार्ग धंसने से यातायात के लिए बंद। दो दिनों से बंद सड़क मार्ग को बहाल करने के लिए निजी कंपनी के कर्मचारी देर रात तक कर रहे काम। चंबा में कार में आग मामले में बड़ा खुलासा, बी एस एफ जवान ने ऑनलाइन गेम में पैसे गंवाए, फिर बड़े कर्ज के बोझ से छुटकारा पाने के लिए लिखी अपनी ही मौत की झूठी पटकथा। नेशनल हाईवे कीरतपुर मनाली पर ट्रैफिक कम टूरिस्ट पुलिस स्टेशन खुलेगा, पंद्रह अगस्त से हो जाएगा कामकाज शुरू। बिलासपुर पहुंचे डी जी पी Himachal प्रदेश संजय कुंडू ने दी जानकारी। किलो के हिसाब से सेब बेचने पर बोले बागबानी मंत्री जगत नेगी, आड़तियों की मनमानी नहीं चलने देंगे। किलो के हिसाब से सेब ना बेचा तो होगी कार्रवाई, बाहर से भी आड़तियों को लाने की तैयारी में सरकार। जिला चंबा में होली मार्ग पर खड़ामुख के पास लुढ़क कर कुठेड़ हाइड्रो प्रोजेक्ट की मैट साइड पर जा गिरा ट्रक, ट्रक में सवार तीन लोग गंभीर रूप से घायल। लोगों की मदद को बढ़ने लगे हाथ। मंडी जिला की नागरिक सभा संस्था ने ए डी सी मंडी निवेदिता नेगी के माध्यम से मुख्यमंत्री राहत कोष में दिए इक्यावन हजार रुपए का चेक।
खबरें फटाफट में आज के लिए इतना ही। देखते रहिए दिव्य हिमाचल टीवी।
लगभग आठ साल पहले शुरू हुए इस संस्थान ने अनगिनत डॉक्टर, इंजीनियर और डिफेंस ऑफिसर समाज को दिए हैं। जेनेसिस कोचिंग संस्थान अपने अनुभवी अध्यापकों व कुशल प्रबंधन के कारण हर रोज सफलता की सीढ़ियां चढ़ रहा है। यहां पर कांगड़ा जिला के ही नहीं बल्कि दूर दराज क्षेत्रों जैसे चंबा, पांगी, मंडी आदि के बच्चे भी यहां आकर शिक्षा ग्रहण कर अपने लक्ष्य प्राप्त कर रहे हैं। अत्याधुनिक तकनीकों व सुविधाओं के साथ बच्चों को नौवीं से ही उनके लक्ष्य प्राप्ति के लिए तैयार किया जाता है। बच्चों को बोर्ड परीक्षा के साथ साथ कॉम्पिटिटिव परीक्षाएं जैसे NEET, J E E, N D A, N T S C, S T S C व ओलंपियाड आदि की तैयारी भी करवाई जाती है। अति प्रतिभाशाली व जरूरतमंद बच्चों को उनके गंतव्य तक पहुंचाने के लिए संस्थान द्वारा सुपर थर्टी बैच का शुभारंभ भी किया जा रहा है, जिसमें बच्चों को निःशुल्क कोचिंग व आवासीय सुविधाएं प्रदान की जा रही हैं। ये कार्यक्रम संस्थान के दोनों केंद्रों नगरोटा बगवां व पालमपुर में चलाया जा रहा है।